कथते हैं करते नहीं मुह के बने लबार मुहडा काला होएगा साइब के दरबार बलिहारी वई दूद की जामे निकसे गीव आदी साखी कबीर की चारवेद का जीव जैसे गुर गुर केने से मुह मिठा नहीं हो जाता वेसे ही बिना करने के केवन मुह से परमार्थ की बक्ती मार्ग की गुरु बक्ती की बाते करना फालतू है इसी का नाम बासिज्ञान है यह मन का परमार्थ की ओट में बड़ा दोका है गुर्ड का नाम लेने से नहीं बलकि गुर्ड खाने से मुँ मिठा होता है वेशे ही संतों की सत्संग में आकर संत सत्गुरु के हुकम के अनुसार अपना जीवन निर्मल बनाकर अब्यास में सची मैनत करने से कुछ फाइदा होना सुरू होगा परमार्थ की तमाम कारवाई सचे गूरु की प्रसनता अवैदया पर ही निर्बर है और सचे गूरु को प्रसन्द करने के लिए उनको रिजाने के लिए उनके आदेशा नुसार सुरत सब्द योग के सादन में मैनत करना जरूरी है यह केवल जबानी जमाखर्च का काम नहीं है नहीं बिनागी के माल पुड़ा बन सकता है सारे संसार में लगबग सभी लोग केवल कचनी करने वाले ही है करनी करने वाले कोई बिले ही होते हैं जो करनी पर तुल जाते हैं, साथ में करने का आपा याने अभिमान में नहीं करते हैं, वे बुरु के मुरीद नहीं हैं, वे मन के मुरीद हैं, उन्हें ही काफिर कहा गया है। पूरा जगत स्वार्थ में है, स्वार्थ याने मतलब का प्रेम रखता है। नहीं स्वार्थी या बिना मतलब का प्रेम रखने वाले तो वे दयालू प्रबु आप और सच्चे संथ और उनके सच्चे प्रेमी शेव कहीं हैं। ओए द्यावाशियों ने बगवान की कृतक जिता ज्यापन करते वे प्रार्थना की है। कि हे प्रबु हे तुराहित यूग यूग उपकारी तुम तुम्हार सेवक असुरारी वारत मीत सकल जगमाही सपनेओं प्रबु परमारत नाही। जो सच्चा सेवक है वही परमारती याने पराय का उपकार करने वाजा हो सकता है। और सच्चा सेवक वही है जो सच्चे गुरु के आदेश के अंसार करनी करी। अमली जीवन जीने वाले प्रेमी से जगत का अनायाज भारी उपकार होता है। निर्मल करनी करने वाले प्रेमी के मन में सदेव सुब संकल्प, हर पल पर मारती संकल्प उठते रहते हैं, उसके मन में सदेव दर्सनों की उमंग उठती हैं, उर्देव को रिजाने के संकल्प उठते हैं, वे सदाई अपने मन को गुरू की नाराजगी वाले कामों से रोकत इससे उसके आज़ पास का वातावरन वहां की हवा और आकास निर्मल और पविच्छ हो जाते हैं बगतों के हर्दे से सदेव प्रेम की उमंगें परोखकार की बावनाएं दया के विचार उरते हैं जिनका आज़र उस वातावरन में रहने वालों के अंतय करनों पर भी पड़ता है जब गरुर जी को मोह हो गया वे अपने संसे को दूर कराने संकर जी के पास पहुँचे तो संकर जी ने उनको काग बुसुंडी जी के पास बेजा जब गरूर जी काथ भुसुंडी जी के आश्रम के नजदीक ही पहुँचे के, अभी आश्रम से एक योजन की परिदी में प्रवेश ही किया था, कि अविध्या जनित संसे प्रमवे मोह दूर हो गया, ये काथ भुसुंडी जी के निर्मल अमली जीवन याने करनी का आसर था, इसलिए संतों के दरबार में बक्त जहां निवाज करते हैं, वहां तथा जहां सच्चे प्रेमी प्रेम से मालिक कुन गाते हैं, वहां सत्संग में वातावर निहायत ही पवित्र होता है, और उसका आसर वहां मौदूद लोगों पर पड़ता है, दुनिया में संतों मापु संतों की बात का बड़ा आसर होता है, संत स्वयम जो बात मूँ से उपदेश फरमाते हैं, वैसाई अपना जीवन उनका होता है, जो लोग खुत पालन नहीं करते और दूसरों को उपदेश या सिक्षा देते हैं, उनकी सिक्षा या उपदेश का आसर सुनने वालों पर नह इतना असर होता है कि उससे कई संसारी जीव परमार्थी बन जाते हैं, पांचवें गुरू अर्दून देश जी के समय में एक दिन सत्संग में इस बात पर चर्चा होई कि कतनी वाला जीवन गुरू को प्यारा नहीं है, गुर्मुक का जीवन अमनी होता है और उससे दूस का भी बड़ा बारी फाइदा वे उपकार होता है। सत्संग की समापती पर एक जिग्यासु सत्संगी ने प्रार्चना की कि मुझे आप दया करके विस्तार से गुरू मुक और अमली जीवन के बारे में समझाएं। गुरू अरजुन देव जी ने फरमाया कि तुम अमली जीवन के बारे में सुनना ही चाहते हो या ऐसे गुरुमुक के दर्सन करना चाहते हो। कि आज गुरुद्वारे में लंदर की सेवा के लिए पांच सू रुपे भेज दे। आज से चार सो वर्स पहले पांच सो रुपे बड़ी रकम होते थी। ऐसा उकम नामा लिखकर जिक्यासु सत्संगी को दिया और फरमाया कि फला सहर में इस सत्संगी के पास जाओ और उससे पांच सो रुपे लेकर आओ। सत्संगी चला, गुरुमुक सत्संगी भाई के गाओ और गरपर पहुचा तो क्या देखता है कि ये तो एक नेरदल परिवार है। 500 रुपे तो क्या इसके पास तो एक रुपे भी मिलना मुश्किल दिखता है। उसने गुरु साथ का हुक्म नामा निकाल कर सत्संगी को दिया, सत्संगी ने हुक्म नामा लिया, उसे सिर पर रखा, आखों से लगाया, चूहा, फिर पढ़ा, पढ़ कर मदन हो गया, आखों से आखों जरने लगे, सोचा कितनी देया है दाता की, मुझे जैसे नाचीज को याद सर्माया है मुझे भी अपने हर्दे में जैगर दे रखी है मुझे भी सेवा के लायक और कादिल समझा है मुझे सेवा बक्स रहे है जैसा वे प्रेमी था वेसे ही उसकी करवाली भी सची प्रेमी थी आने वाले भाई को अपने घर में रखा उनकी बंदगी की सोचने लगे कि वे दाताई दया करके कहीं से पांसो रुपे आने का जरिया भी खोलने वाले हैं तब ही उस सहर में मुल्क के राजा का दोरा हुआ राजा जी की तरफ से दिन्डोरा याने मुनादी कराई गई कि जो कोई राजा के पहलवान जिसकीनिया को कुस्ती में हरा देगा उसे एक हजार रुपे का एनाम दिया जाएगा और जो कोई राजा के पहलवान से हार भी गया तो भी उस लड़ने वाले को 500 रुपे दिये जाएंगे मिश्कीन या पड़ा बारी नामी पहलवान था उससे कोई कुस्ती लड़ने को तयार ही नहीं होता था उसने कई चोटे मोटे पहलवानों को कुस्ती में मार डाला था सबसंगी भाई ने तया कि हुकम नामे की सेवा पूरी करने के लिए मैं साही पहलवान से कुस्ती लड़ने जाऊंगा यह समय पर मैं कुस्ती लड़ने अखाडे में पहुँच गया राजा भी सिंगासन पर बेथे थे मिश्कीन या उचल पूद कर रहा था जब उसने इस गरीब कमजोर विप्ती को आया हुआ देखा तो विचार किया कि यह मेरे सामने मरने को क्यों आया है अकाडे में उससे दीरे से पूछा भाई तू तो पहलमान नहीं दिखता तू क्यों मेरे से लड़ने को आया क्या तुझे जान प्यारी नहीं है जब उसने बहुत आग्रे किया तो सत्संगी ने पूरी बात जल्दी से बता दी कि मुझे मेरे गुरु साहिब की सेवा के लिए पासो रुपे की जरूरत है उसके सरलता और गुरु बक्ती पर पहलवान रीज गया उस देर थोड़ा लड़ने के बाद जान बूज के नीचे गिर गया और अंत में इस तरह से हार गया कि राजा जी को सक ना हो सर्थ के अनुसार सत्संगी को जीत के इनाम के एक अजार रुपे मिल गए पहलवान ने का भाई मुझे भी गुरु साहिब के दर्सनों के लिए साथ लेकर चलो तीनों एक तो जो हुकम नामा लेकर गया था वै सत्संगी दूसरा गुर्मुक सत्संगी और तीसरा मिस्कीनिया पहलवान तीनों गुरु साहिब की खिदमत में हाजिर हुए जो भाई गुरु साहिब का हुक्म नामा लेकर गया था वे चर्णों में गिरा और गदगद कंट से प्रार्थना की कि ये महराज आप धन्य है और आपके सच्चे प्रेमी धन्य है फिर उसने साड़ा हाल आखों देकर सुनाया मिस्कीन या पहलवान का परिचे कराया उस समय गुरु अरजुन देव जी सुखमनी साहिब की रचना कर रहे थे ग्यारे अश्टपदियां बन चुकी थी बारे में बनाने वाले थे तबी ये तीनों हाजिर हुए और जिस प्रकार से गुरु अज्या का पालन किया गया था उसे सुनकर गुरु साहिब रीज गए उस सोकर अपनी दया मेर का हाथ उन तीनों के शिरों पर रखा और जड़गद कंट से फरमाया सुखें बते में सकीनिया आप उने वारित ले बड़े बड़े एंकारिया नानक गड़ बिगले जो छोटे बनकर एंकार रही तो कर सबसे नीचे बनकर रहते हैं वे ही सुखी होंगे एंकारियों का गर्व गलाया जाएगा मिस्कीनिया ने अपने एंकार को छोड़ कर अपने हाथ को नीचे गिरा लिया था तो गुरू साइब ने उसे सुखी रहने का आशिरवाद दिया और उसे भी बक्ती की दाथ बक्षी बिना पूरे गुरु की सरन के बिना पूरन गुरु की क्रपा के जीवन अमली याने रहनी वाला नहीं बनता बाती पूरा संसार तो कसनी का जीवन ही जीता है पूरे सत्गुरु ही राज्ता चलना सिखाते हैं राज्ते के बिगनों से बचाते हैं जहां भूल चूप गल्पी हो जाती है, वहां सेवत की गल्पी माथ करके उसका काम बिगणने से बचाते हैं। सेवत की गल्पी सुधार कर पिर राज्टे पर आगे बढ़ाते हैं। मनुस्य तो भूल और गल्पी का फात्र है, गिरकर ही कोई पत्कासवार बनता है। इसलिए निरास होने की नहीं मार्ग पर चलने की जरूरत है, जो राज्टे पर चलता ही नहीं उसे तो कहीं पर नहीं पहुंचना है, जो चलता है वह एक दिन जरूर मंजिल पर पहुंच जाता है। चाहे दीमे दीमे ही चले चले जरूर यही कतनी और करने का सार है। सद्गुरु कविये साथ ने हरमाया है। चलते मारग जो गिरे ताको नाइं दोस कए कभीर बेठा रहे। चलते मारग जो गिरे ताको नाइं दोस कए कभीर बेठा रहे तासिर करडे कोस। भय भाव और अदब। डर करनी डर परम गुरू डर पारस डर सार डरतर हे सो उबरे गाफिल खावे मार। मन का सवाव निरंकुस है। मन अपने पर किसी की हकुमत नहीं चाहता है। भय भाव और अदब प्रेम और दीनता की निशानी है। निडर्ता या निरंकुस्ता अभाव और बे अदबी एहंकार के लक्षन और प्रकर्तिया है। जिस दसा में जो जीव है वहाँ से उनत्ती करने के लिए विकास करने के लिए प्रकर्ति के रास्ते पर जाने के दो उपाय है। पहला रास्ता सेज सबाविक और गेरा प्रेम है। यदि हमारे में मालिक के प्रती या गुर्देव के प्रती गेरा प्रेम हो तो हम निश्चित तोर पर सुदर जाएंगे। लेकिन गेरा प्रेम पहले होगा कहां से। जीव तो अनन्त समय से माया के साथ रहने से अपना सेज सबाव यानि प्रेम भूल चुका है। तब दूसरा तरीका सुदरने का है डर का। दुनिया में मनुष्य जाती समाज बना कर रहती है। तो कई प्रकार की सामाजिक मर्यादाओं के अंकुस सब को मानने पड़ते हैं। मुलक का कानून है और उसके उलंगन पर दंड का डर सब को गलत काम करने से रोकता है। छोटा बालक गर में बहुत लाड प्यार से यदि पाला जाए तो वे लाड प्यार की अधिकता से मनमानी करेगा और किसी का कहना नहीं मानेगा। वही जब उस्ताद और सिक्षकों के हवाले किया जाएगा तो वहां सुदर कर सुसील बन जाएगा। कैसे उस्ताद के अदब और डर से। यदि कानून के उलंगन पर सजा का डर नहीं हो तो समाज में सेरों में भी जंगल का राज कायम हो जाए। यदि बलवान यदि निर्बल का को सताएगा तो निर्बल या कमजोर का गुजारा नहीं होगा। यह डर ही है जो हमें दुनिया में भी भला नागरिक बनाता है। इसी तरह से दुनिया में लोग अपने परिवार के बुजुर्गों और बड़ों से विरादरी और खांदान की परंपरा और कुल की रीती नीती का विचार करके बहुत सी बुराईयों से बच जाते हैं। जो व्यक्ति जिन लोगों के संग और गिरों में रहता है उनकी भी नाराजगी का काम नहीं करता। यही डर उस व्यक्ति को सुदार कर उसे भला बनाता है। प्रेम की दात तो निर्मलता आने पर ही मिलेगी। तो प्रेम की ताकत से सुदरने का जरिया बहुत कम भागेशाली लोगों को मिलता है। हाँ डर से जो सुदार करके प्रेम के पात्र बन जाते हैं फिर वे भी सच्चे प्रेमियों में गिने जाते हैं। जो संतों की सतसंग में सामिल हो गए हैं उनको भी चाहिए कि वे सतसंग की उंची मरियादा का पालन करें यदि सतसंग ही कहलाते हैं तो गलत काम करने से डरें सतसंग सचे संत सत्गुरु का कुटुम्ब है उनका कहलाने के बाद हमें अपने खानदान के मुखिया बुजूर्ग की नाराजगी की तरह गुरुदेव की नाराजगी से अवश्य डरना चाहिए जितने डर हैं जैसे मोत का, चोरासी का, नर्कों का, कठिन, खोटे कर्मों का, विराधरी और बुजुर्गों का, यहां के कानून काइदे का, इन सब से डर कर गलत काम करने से बचा जा सकता है इन सबसे उत्तम डरवे है जिसमें हम अपने गुरुदेव की नाराजगी से डर कर उन कामों को करने से बचें जो गुरुदेव को प्रिय नहीं है यह डर तो प्रेम की सक्ति के लगबग समान ही सात्विक और पवित्र है प्रेम में व्यक्ति अपने प्रीतम की खुसी के काम करता है या उनकी नाराजगी के डर से डर कर गलत कामों से बचता है जब कोई सत्संग में सामिल हुआ तो सत्संगी के जगत के दुनियादारी के व्यभार में फरक दिखना चाहिए सत्संगी को चाहिए कि अपने निजी और दुनियावी फायदे के लिए किसी को दुख न पहुँचाए दूसरों के ओगुन सुनने और कहने और मसूर करने से बचे किसी को दोका न दे आइंसा का पालन करें नेक और सच्चाई का आचरन करें इमानदारी और मेहनत का जीवन जीएं मीठे वचन बोलें गलत जगे गलत काम और गलत संग से बचें नहीं तो गुर्देव नाराज होंगे गुर्देव की इस नाराजगी से तभी बचा जा सकेगा जब मन पर गुरु की नाराजगी के डर का अंकुस रहेगा ऐसा डर ऐसा प्यार और ऐसी अदब तभी दिल में आएगी जब सत्संगी गुर्देव को मालिक समझेगा जो मुँ से तो गुरु को मालिक या मालिक से बड़ा समर्थ और अंतरिया में बताता है और उनकी नापसंदगी के काम भी करता है इसका मतलब यही है कि उसने गुरु को मालिक नहीं जाना और ये कपट का नमूना है निड़ता और बेद भी एहंकार है एहंकारी का दर्बार में दखल नहीं है जब से संतों के सतसंगी बने उनके सतसंग में सामिल हुए तब इसे सतसंगी का नया जनम होता है समझदार परमार्थ के कदरदान सतसंगी अपने पुराने आदतें चाल ढाल व्यभार को छोड़ देते हैं और दीनता युक्त संतमत की उंची मर्यादाओं के दाइरे में एक परमार्थी जीवन अपनाते हैं ऐसे सतसंगीों पर सचे गुर्देव की सदेव क्रपा रेती है और उनकी थोड़ी सेवा और करनी भी जादा फल देती है थोड़ा सुमिरन बहुत सुख जो कर जाने कोई सूतन लगे बिनावनी सजे अति सुख ओई ये बात भी सही है कि पुराना सवाव मन की आदतें जल्द नहीं बदलती बलकि मन अपनी आदतें छोड़ता ही नहीं है इस जनम में जितना जीवन और समय संसारियों के साथ गुजारा है उसके कारण तता अनंत पुराने जनमों के संसकारों के कारण मन सरलता से सुधार के गाट पर नहीं आता इसलिए डर याने खोप की जरूरत पढ़ती है इसलिए तो मालिक ने इसी में जीवों का भला समझ कर काल की रचना की है सद्गुरू रादा स्वामी साहिब जी ने फरमाया है काल रचा हम समझ भूज के बिना काल नहीं खोफ जीव के कदर दयाल नहीं बिना काल के मोज उठी तब अस दयाल के बिना डर या भैके मन अपनी मगरूरी नहीं छोड़ता और भक्ती मार्ग पर नहीं आता इसलिए रामचरित मानस में गुसाइं तुलसी दासी ने फरमाया है भायबिन हो हिन प्रीत भूल चूग सबसे होती है मन और इंद्रियां अपने पुराने सभा वस बार बार वही काम करती है भलेई उनका परिनाम दुखत हो भूल चूक हो जाने पर दो रास्ते हैं एक तो माफी का, दूसरा सजा का जो डरते रहते हैं, जिनके मन में अदब भी है वे गलती हो जाने पर दुखी होते हैं सच्चा पछतावा और पछचा ताप करते हैं माफी मांगते हैं आइंदा वेसी गलती ने बन जाए उसकी पूरी कोशिस भी करते हैं ऐसों की तुटियां या गलतियां माफ कर दी जाती है जो निडर है और बे अदब है वे अपनी मगरूरी में अपनी गलती को मानते ही नहीं अपनी गलती छिपाते हैं उनको अपनी गलती का पस्चाताब भी नहीं होता ऐसों के लिए गलती का परिणाम सजा है जिसको गलती होने पर ला जाती है, सरम मैसूस होती है, वे अदब की निसानी है यह भी मालिक की एक तरह की दया है, जो उनको दीरे दीरे विकारी अंगों से छुड़ा देगी जो कोई सची सतसंग में सामिल होकर मालिक और गुर्देव का डर संका और अदब नहीं लाता उसका मतलब यह हुआ कि उसने मालिक को मालिक ही नहीं जाना मालिक की समरत्ता और कुदरत का डर भी उसे नहीं है उसकी जब मालिक से मिलने की या अपने सच्चे कल्यान की गर्ज ही पूरी और सच्ची नहीं है तो वह भले ही दिखावे के लिए सत्संग में रोज दर्सनों की दात या प्रेम और नाम की बक्सीस मांगे उसे भक्ती की दोलत कैसे दी जा सकती है ऐसे लोग भी सत्संग में पड़े रहेंगे तो संत अपने बिरद से दीरे दीरे उनको भी परमार्थ के काबिल बनाएंगे ऐसा केवल दया की वज़े से होगा क्योंकि उनके दर पर आया कोई भी खाली जोली वाला नहीं रहता लेकिन बिना दंड पाए उनके मन और इंड्रियां सीधी तरह चलना नहीं जानते इसलिए उनको थोड़ा कष्ट और कलेश भी सेहन करना पड़ेगा इसी तरह से बिना अदब का प्रेम भी नादान का प्रेम है सत्संग में आकर मालिक और गुर्देव की महिमा सत्संग में तता प्रेमियों के मुख से सुनने के बाद यदि बेद भी करता है तो यह मन की मगरूरी और एहंकार है जब तक सच्चे संत सद्गुरु की पैचान नहीं आई तब तक यदि अंजान में भूल से यदि अदब में कसर पड़ जाए तो वे तो माफ भी की जा सकती है लेकिन पैचान आने के बाद परमार्ती को खूब ही सावचेत और सावधान रहना चाहिए अंजाने में भी गुरुदेव और अपने इश्ट के प्रती बेयद भी नहो जाए इसका पूरा ध्यान रखना चाहिए गुरुदेव के सम्मुक उठने में, बेटने में, उनसे प्रार्थना करने में, बात करने में, सेवा का काम करते वक्त, वजन सुमरन करते वक्त ये भाव बना रहना चाहिए कि मैं सच्चे मालिक सत्त पुरु सत्गुरु देयाल के सामने हूँ मनु महराज ने मनु इसमर्ती में कहा है कि शिष्य का कर्तव्य है कि गुर्देव के सरीर की चाया को शिष्य कभी लांग करने जावे कभी ऐसी दिसा में उनके सामने खड़ा नहो कि शिष्य के सरीर की चाया गुर्देव पर पड़े कभी उस तरब खड़ा नहो कि हवा सिश्य के ऊपर से बैकर गुर्धेव की तरफ जाए सदा ऐसे खड़ा रहे उस दिसा में खड़ा होवे कि गुर्धेव के ऊपर से हवा बैकर सेवक की तरफ आए रामचरित मानस के उत्तर कांड में एक प्रसंग में काग बुसुंडी जी अपने पूर्व जनम के व्रतान्त में बताते हैं कि एक बार वे सिव जी के मंदिर में बेठे, सिव जी के नाम का जाब कर रहे थे, कि उनके गुरुदेव वहां आ गए। काग बुसुंडी जी एंकार में बेठे रहे, उठकर प्रणाम नहीं किया। इस त्रूटी पर संकर जी इतने क्रोधित हुए कि उन्होंने काग बुसुंडी जी को, मतलब उनके पूरु जनम की कता में, काग बुसुंडी जी को हजार त्रिजट योनियां और अजगर की योन में जाने का स्राप दे दिया, अदव के पालन का भी रामचरित मानस में बड़ा संदर प्रसंग है, अजोध्या कांड में भगवान वन में पेदल जा रहे हैं, उनके पीछे पीछे सीता जी चल रही है, उनके भी पीछे लक्षमा जी इस तरह से चल रहे हैं, कि भगवान के चरनों के निसान और सीता जी के चरनों के निसान पर उनका पाउं ने पड़ जाए वे उन दोनों के चरन छिन्नों को दाई दिसा में रखते वे उनको बचा कर चलते हैं इसी तरह से बाद में बरद जी पूरे राज समाच माताओं और वसिष्ट जी के साथ अयुद्या से वन को रवाना हुए स्रंग वेरपूर में गंगा जी को पार करने के बाद वे पेदल नंगे पाउं चलने लगे माता कोसल्या की ममता उबर आई अपने रत को बरद जी के पास ले जाकर बोली पुत्र तुमारे पेदल चलने से मुझे तता पूरे अयुद्या वासियों को दुख होता है तुम रत पर चड़ जाओ बरद जी ने वहाँ जो जबाब दिया वही आने वाले बक्तों के लिए प्रकास अस्तंब बन गया बरद जी ने वहाँ कहा सीर भर जाओं उचित असमोरा सब से सेवक धर्म कठोरा सीर भर जाओं उचित असमोरा सब से सेवक धर्म कठोरा जिस मार्ग पर मेरे स्वामी पेदल गए हो उस पर में रत पर बेट कर नहीं जा सकता मेरा फर्ज तो यह है कि इस रास्ते पर मैं पेरों पर चल कर नहीं बलकि सिर के बल चल कर जाओं सेवक का धर्म याने सेवक की मर्यादा बड़ी कठोर है गुरु गीता में संकर जी पार्वती जी को गुरु मर्यादा की शिक्षा देते हुए कहते है गुरु रग्रेन वक्तव्यम् प्राग्यसिष्यकदाचन गुरु रग्रेन वक्तव्यम् सत्यम् तूकदाचन गुरुम्त्वं क्रत्यम् हुम् क्रत्यम् गुरु सन्निद्यभासन अरण्ये निर्जले देसे संभवेद ब्रह्मराक्षसे गुर्देव के सामने प्रग्यावान सिष्य को कभी हुंकार सब्द से याने मैंने ऐसा किया मैंने वैसा किया इस तरह नहीं बोलना चाहिए और कभी असत्य नहीं बोलना चाहिए गुर्देव के समक्ष जो हुंकार सब्द से बोलता है अत्वा गुर्देव को तू कहकर संबोदित करता है वह निर्जन निर्जल मरू भूमी में ब्रह्मराक्षस होता है सिवजी पार्वती का ये संवाद इसकंद पुरान के उत्तर खंड में आया है दुनिया में संसकारी, सूसंसकरत और सब्य लोगों में अदब होती है उचे और मर्यादा वाले कुल और खानदान में अदब होती है उचे गरानों के लोग बे अदबी से पेस नहीं आते इसी तरह सत्संग में सामिलोकर जो अपने गुर्देव की बढ़ाई का विचार करते हैं जो सत्संग को अपना कुनबा और सत्संगियों को अपना कुटुम भी जन मानते हैं वे मालिक के आगे गुर्देव के आगे और संगत के आगे दीन बने रहते हैं और इनके आगे अदब से पेस आते हैं इससे उनको परमारती बक्सीस मिलती है बड़ों की यदी कोई सेवा भी करे लेकिन अदब नहो तो सेवा के साथ साथ अवग्या भी और बड़ों की यदी कोई सेवा भी करे लेकिन अदब नहो और सेवा के साथ साथ अवग्या भी कर दे तो वे सेवा बड़ों को कभी खुसी नहीं दे सकती उस पर बड़े नहीं होंगे, इसलिए सेवा, सत्संग, आग्या पालन, ये सभी अच्छे काम अदब के साथ किये जाने चाहिए, दुनिया में भी जो कोई किसी फिरके या विरादरी का सदेश होता है, उस विरादरी का संगत का उसमें जो बड़े हैं, उनका काईदा नहीं मानता, तो उसे समा से निकाल दिया जाता है, काल पुरुस याने निरंजन भगवान को, जो की सत्पुरुस सतगुरुदेयाल की कला हैं, उनके अवग्या भाव के कारण सत्देश से निकाला गया, अब्यास का टातपरिय, सुमरण, ध्यान और भजन ये तीन अब्यास के प्रगट अंग है इनका मतलब यह है कि सुरत जो देह में और देह के बार संसार में फेली हुई है उसको समेट कर यानि बिखराव को समेट कर उसे तीसरे तिल में प्रवेश कराना तीसरे तिल पर जो विशेश चेतन्य की धार यानि सब्द की धार उपर से आ रही है उसको पकड़ कर अंतर में चलना जब सुरत का विखराव मिटेगा सुरत एकागर होगी तब सब्द प्रगट होगा चंचल चित के साथ सुरत इस्थिर नहीं है चलाएमान है तो ऐसी चंचलता के साथ सुरत तीसरे तिल में प्रवेश नहीं कर सकती और सुक्षम सब्द को नहीं पकड़ सकती है सुरत चेतन्य की धार है सत देश से नीचे माया देश में उतरी तो उस पर माया का परदा यानि खोल चड़ गया और नीचे उतरी तो काल की धार जो की संकल्प विकल्प रूप है जिसे मन कहते हैं उसका आवरण इस पर और चड़ गया यानि मन की धार ने चेतन्य की धार को निगल लिया मन की धार का एक और परदा इस पर चड़ गया अब सुरत चेतन्य की धार सोतंत्र और आजाद नहीं रही मन इसे उदर ले जाता है जिदर का जैसा संकल्प उसके उठता है जैसे नारियल की गिरी या बदाम या अखरोट पर कड़े आवरण चड़ गए हालांकि गुण और महत तो बदाम का है लेकिन बदाम तब हाथ आएगी जब उपर का कड़ा आवरण तोड़ा जाएगा अब्यास का मतलब मन माया के कड़े परदे या खोल को तोड़ कर सुरत याने तवज्य की धार को उपर निजगर की और मोड़ना सुरत धार रूप है तो सदा ही प्रवार रूप है अभी तो यह बाया दे और संसार की और बैकर जा रही है क्योंकि मन माया के संकल्प विकल्प ही उठाता है सुरत मन की धार की केद में है अनायास माया में गेरे की ओर बढ़ रही है और मालिक से जादा दूर हो रही है अब्यास उन क्रियाओं का नाम है जिन से सुरत मन के परदे से बाहर आवे और इसका बहाव भगवंत की और हो जावे सुमरन से पहले ही बिखरी हुई सुरत सिमरती है इसलिए सुरत से सुमरन यानि पूरी तवज्जह से सुमरन तीसरे तिल के ठिकाने पर यानि ध्यान के मुकाम पर करना चाहिए सुम्रण द्वारा पूरा सिम्टाव होने पर ही सुरत सब्द को सुन सकेगी इसलिए सुम्रण के वक्त मन की गुनावन मन के संकल्पों के खिलाब कोसीज करके इसे नाम के सुम्रण में लगाते हैं जबान से नाम लेने वाला सुमिरन तो सरल है, लेकिन मन के संकल्पों गुनावनों को हटा कर एकागरता लाने वाला अंतर सुमिरन कठिन है। संकल्प से खाली होने और एकागरता को बढ़ाने का अगला सादन है ध्यान। ध्यान बिना ठिकाने का नहीं होना चाहिए। गुरू सरूप का ध्यान तीसरे तिल पर तवज्य को जमा कर, तवज्य को इदर उदर जाने से पूरी तरह रोक कर प्रेम के साथ करना चाहिए। गुरू के सरूप में प्रेम होगा, उनके दरसनों की गहरी चाहना होगी, तभी ध्यान इस्थिर होगा। जब सिम्टाव पूरा होगा, तभी सब्द प्रगट होगा और गुरू सरूप के दरसन होगे। जब कोई आवाज दूर से आती है और ठीक से पता नहीं चलता कि आवाज असल में कैसी है और ठीक किस जगह से आ रही है, तब उसे खूब गोर से सुने, तभी ये बात समझ में आ सकती है कि किसकी आवाज है, कैसी आवाज है और किदर से आ रही है। इसी तरह से सब्द को चित देकर एकागरता के साथ सुनना चाहिए कि ये किदर से आ रही है इसमें कौन-कौन सी आवाजें सामिल है इसमें हमारे इश्ट याने हमारे गुरुदेव का सब्द भी है उसे पहचान कर फिर उसी में चित लगा कर सुने तो दीरे-दीरे वै खुल में ज़्यादा समय देना चाहिए और जब एकागरता हो तब सब्द सुनने के अभ्यास में ज़्यादा समय देना चाहिए जब सब्द की आवाज अपनी सुरत की धार को उपर की तरफ खेंचती हुई सी मैसूस होए जब सब्द की आवाज में आकरसन खुब बड़ा हुआ मेसूस होए तब उसे ज़्यादा समय देना चाहिए सब्द के सुनने के अभ्यास से और गुरु सरूक के ध्यान से सुरत चेतन्य की धार माया और मन के परदे को हटा कर सब्द की तरफ जाएगी संतों के बाणी बचन और पोथी का पाठ भी अभ्यास के समान ही फल दे सकता है यदि बाणी बचन और बिंती प्रार्थना को पूरी एकागरता के साथ मन की बठकन को रोक कर बिंती प्रार्थना के भाव को अपने उपर घटा कर तीसरे तिल पर गुर्देव को हाजिर समझ कर उनके चर्णों में प्रार्थना पेश की जाए तवज्य दे में और बार दुनिया में नहीं रहे इससे भी सिम्टाव, एकागरता और सफाई का लाब मिलता है प्रार्थना और अर्जी यदि अंतर्म को कर खूप प्रेम से की जावे तो उससे भाव याने प्रेम भी बढ़ता है उससे भी सुरत की धार माया से दूर और भगवंत के निकट जाती है इससे भी कमोबेस अभ्यासवाला लाब हासिल हो जाता है गुरू सरूप का बार प्रकट में दर्सन, गुर्देव के आमने सामने का दर्सन या उनकी हाजरी में सत्संग में बाणी बचनों का पाठ उंचे मुकाम पर चित लगा कर सुनने से भी सुमिरन, ध्यान और भजन जैसा फायदा हो सकता है यह थोड़ा कठिन तो है किन्तु निरंतर अभ्याज से ऐसा हो सकता है जब संत सद्गुरु सामने बिराजे हों तो सुरत की तवज्य की धार को मन की संकल्प विकल्प की धारा के साथ नहीं बेने दे गुरुदेव के स्वरूप को अत्यंत प्रेम से ऐ पलक निहारते वे उस स्वरूप को अपने चित के पटल पर अंकित कर लें ऐसे दर्सन बाद में जब ध्यान करने बेठेंगे तब बहुत मददगार होंगे प्रेम के द्वारा सुमिरन ध्यान से मन की गुनावनों को दूर करना चाहिए जब मन के गुनावनों का जोर कम होगा तब एकागरता होगी कम बोजन, दुख, तकलीफ, बिमारी, तंगी, निंदा और दुनियादारों द्वारा किया जाने वाला अपमान ये मन पर रगडे लगाता है, जैसे किसी चीज पर चड़ा हुआ छिलका या आवरन या जंग रगड कर मसल कर उतारा जाता है, वेसे ही सुरत पर पड़ा हुआ मन माया का परदा भी मन पर रगडा लगने से अलहदा होगा माया का जहर माया के गुणों और सबाव का सुरत की निर्मलता पर असर हो गया है यही माया का परदा है यही माया का और विकारों का जहर है इसे उतारने के लिए गारूडी गुरू और गारूडी सबद की जरूरत है जैसे गारूडी मंत्र से फनकार या जानकार विश उतार देते हैं बस ठीक वेसे ही गारूडी गुरू याने सबदरता गुरू ही मन माया का ये जहर सुरत पर से उतार सकते हैं सद्गुरु कबीर साब ने फरमाया है तनमन डशो बुवंगम बारी लहरे वारन पारा गुरू गारूडी मिल्यो नई कब हूँ विश पसर्यो विकरारा मन माया और इनके अंस विकारों ने डस लिया है उनका जहर चड़ गया है माया की एपवित्रता और मलीनता विक्राल रूपदारन करके विस्तार पा रही है सुरत कैद में हैं अपने बल से इस मन माया के परदे को बेद नहीं सकती कोई बेदी गुरू मिले तो वे अपने गारूडी मंत्र से इस असर को माया के जहर को दूर करें सुरत की चेतन्यदार पर माया की जड़ता के आवरण को हटाएं संतमत का अब्यास यही है संतों ने फरमाया है कि यदी दुनिया के सरीर निर्वा के तमाम काम करते वे जो मुख्य तवज्य सब्द धुन में या गुरू सरूप पर या तीसरे तिल पर नाम के अंतर सुमरण में जोड़े रख सकता है वही सच्चा अब्यासी है यह अब्यास फिर सोते जागते काम दंदा करते हुए भी चालू रहता है सद्गुरु पल्टू साहब ने फरमाया है कमत द्रश्टि जो लावई सोध्यानी परमान सोध्यानी परमान सुरत से अंडा से वे आप रहे जलमाई सुखे में अंडा देवे जस पनियारी कलस भरे मारग में आवे कर छोडे मुख बचन चित कलसा में लावे फणि मन धरे उतार आप चरने को जावे वेगा फिलना परे सुरत मने माई रावे पलतू सब कारज करे सुरति रहे अलगान कमत द्रश्टि जो लावई सोध्यानी परमान सारीरिक परिश्रम और क्रिया अब्यास या योग सरीर से बनता है लेकिन संतों का अब्यास तवज्य का खेल है यदि दिन रात अब्यास किया जावे तो इसका अर्थ हुआ कि सरीर इस्थित चेतना को ने बाहर दुनिया में ने सरीर में नीचे की तरफ जाने देना और तीसरे तिल पर या अंतर में उचे मुकाम पर एकाग्र किये हुए रखना तवज्य को इस तरह उची खेंची हुई रखने में सरीर में मस्तिस्क की तरफ खोन का दोरा जादा होता है और उससे रक्त संचे दिमाग में बढ़ता है यदि सारीरिक परिस्रम नह किया जाए तो उस रक्त को वापस नीचे प्रवा में नह लाया जाए तो उससे सरीर क्रिया में अडचन पेदा होगी इसलिए अब्यासी को सरीर से उसकी स्वयम की अपनी उमर, खानपान, आदी के अनकूल, कुछ सारीरिक मेनत और परिश्रम भी जरूर करना चाहिए इसलिए संतों ने तन की सेवा और दुनिया में रहकर याने ग्रेस्ट में रहकर दुनिया के सब काम काज करने की परिपाटी जारी की अभ्यासी सत्संगी की मुख्य तवज्य अंतर में चर्णों की तरफ खिंची रहे और अपना दुनिया का काम भी यदिवे करता रहे तो उसका समय अभ्यास में लगा हुआ माना जाएगा जोग जुगत आसन नहीं साधन नहीं विवेक साधन नहीं विवेक साधन सब के के छूटा लागी सैज समाधि सब्द ब्रह्मांड में फूटा खंडन तनिकन होय तेलवत लागीदारा जोति निरंतर भरे दसों दिसिभाव जियारा ज्यान द्यान सब छूटि छूटि संजम चतुराई तनकी सुधिगई विसर अरूड अवस्ताई पलटू में भजने भया रही न दूजी रेक जोग जुगत आसन नहीं साधन नहीं विवेक साथ बातों की समाल सच्चा परमार्थी जो की अपने सच्चे स्वामी के दर्सन अपने निजगर में पहुँच कर करना चाता है उसे नीचे लिखी साथ बातें जरूर माननी चाहिए और उनके अनुसार विवहार करना चाहिए तब ही हरदय में प्रेम पेदा होगा और साथ बातों की समाल के साथ वे प्रेम दिन दिन बढ़ता जाएगा यानि प्रेम का रंग चड़ेगा और प्रेम का रंग गेरा होता जाएगा इसके साथ ही दुनिया का रंग उतरता जाएगा साथ बातों की समाल से मन का अंग यानि सभाव बदलेगा विकारी अंग दीरे दीरे साफ होंगे पहली कुल मालिक सद्गुरु दयाल के चर्णों का प्रेम वे प्रतीत संत मत में सत्पुरु सद्गुरु दयाल इश्ट हैं सत्संग के वचन सुनकर तमाम भरंव संसे को दूर करके सच्चे मालिक के होने का बरोसा लाकर उनको अपना सच्चा स्वामी धारन करें उनकी आसा, उनका बरोसा, उनका सहारा और उनकी सरण मजबूत करें उनकी मोजूदगी के बारे में, उनका जीव के सच्चे हितेसी होने के बारे में उनकी सर्व समर्थता के बारे में रंच मात्र भी संसे वसंदेह न रखे कोई ब्रह्मव संसे हो तो उसे सत्संग में दूर करावें जिदि भर्म और संसे का बीज किनका मातर भी रह गया तो प्रेम्व प्रतीत का भारी नुकसान कर देगा भर्म और संसे रह जाने से अब्यास में कसर पड़ेगी भर्म और संसे की जगे अपने बड़े स्वामी का उनकी दयालुता का और उनकी सर्व समर्थता का और इस बात का कि मैं उनका सेवक हूँ, सत्संगी के मन में गर्व होना चाहिए ये अभिमान जाय जनिभोरे मैं सेवक रगुपति पति मोरे दूसरा सच्चे गुर्देव के चर्णों की प्रेम व प्रीट सच्चे संत सद्गुरू, सत्पुरू सद्गुरू दयाल के सरगुण यानि देधारी रूप है यदि संत सद्गुरू के रूप में थोड़ा प्रेम, भाव, अदब नहीं होगा तो संत मत की समझ ही नहीं आएगी गट के बंद पट केवल सद्गुरु के प्रेम से ही खुलेंगे जब गुर्देव के दे रूप में सच्चा और गैरा प्रेम होगा तो अंतर में उनके प्रकास मई रूप में दर्सन होगे और गट में सब्द प्रगट होगा वहीं से आगे घटका बंद रास्ता खुलेगा सिवाए इस एक तरीके के अंदर का पट खुलने का और कोई रास्ता नहीं है सच्चे गुर्देव के प्रती विश्वास और प्रेम निरंतर उनका संग करने से, निरंतर सत्संग करने से और अब्यास में सच्ची मैनत करने से बढ़ेंगे सच्चे गुर्देव की पूरी रहनुमाई याने पूरी दया, समाल और मदद के बिना महल में दखल नहीं मिल सकता गुर्देव की प्रीति घट सब्द सुनाई सब्द सुनत सुरुति घर को जाई तीशरी समाल सब्द और नाम में प्रीत और प्रतीत नाम और सब्द से मतलब उस चेतन्य सक्ति से है जो धुन रूप है और पूरी रचना का आदार है जो धुन रूप है वैजों कात्यों बोलने और लिखने पढ़ने में नहीं आता संतों ने अपने प्रेमी शेवकों को उसका लखाव घट में कराया दुन्यात्मक नाम से चड़ाई होगी बिना सब्द के मन किशी भी सुरत में जेर नहीं हो सकता बगेर मन के काबू में आये माया के गेर से नहीं निकल सकते वरनात्मक नाम मन और अंतकरनों की सफाई के लिए है माया के दाइरे यानि गेर से बाहर केवल नाम की दार ही ले जा सकती है और सच्चे पूरे गुरुदेव उसी सब्द या नाम के देहधारी रूप है और सेवक के अंग संग है सब्द का पूरा भेदव सादन गुरु दया करके देंगे और उनकी दया से सब्द की दात मिलेगी तबी जीव का कारज बनेगा उस सब्द की धुन को पकड़ कर निजगर की और चलना सुरतसब्द योग कहलाता है चोती बात जिसकी समाल करने जरूरी है प्रेमी सतसंगियों से प्रेम और दया का विवहार जो सच्चे परमार्थी याने प्रेमी भक्त हैं वे गुरु के प्यारे हैं ये सतसंगियों का समाज गुरु की प्यारी संगत है परमार्थ के इच्छुक व्यक्ति को दुनियादारों का प्यार और मेल जोल कम करते रहना चाहिए क्योंकि दुनियादारों का प्यार दुनिया में गहरा फंसाता है सत्संगी को प्रेमी सत्संगियों के साथ प्रेम वे मेल जोल से रहना चाहिए प्रेमी भक्तों से ही हम प्रेम और भक्ती का बरताव और रीती नीती सीख सकते हैं जो अपने प्यारे को प्यारे हैं और स्वयम खुद भी गुर्देव को प्यार करते हैं यानि जो प्रेम मार्ग के पतिक हैं उनसे प्रेम और पीत का व्यवहार रखना चाहिए जिसको गुरु बक्त प्यारे नहीं लगते या जो गुरु बक्तों से इर्शा रखते हैं उनको गुरु भी सच्चे तोर पर प्यारे नहीं लगते सथसंगियों को अपने भाई बेनों की तरह समझें पांचमी बात जिसकी समाल रखनी जरूरी है वह है मन और इंद्रियों की निरख और परक। हर समय सावचेत रहने तता भूल और भरम के दूर करने के लिए ये जरूरी है मन बहुत दोकेबाज है जहां थोड़ा सा दाव लगता है परमार्ती नुकसान करा देता है। दुनिया के भोगों की चाना त्रशना उठाकर भोगों में प्रवर्त कराकर मन परमार्ती विग्न पेदा करता है। इसमें इंद्रिया मन का साथ देती है। इसलिए परमार्ती को सदा ही मन पर चोकीदारी करते रहना चाहिए। मन जो जो संकल्प उठाता है उसकी जाँच करता रहे और मन को दुनियावी संकल्प की दारा में बैने से रोके गुनावनों से नहीं बचेंगे तो मन अपने अब्यास का सारा कीमती समय गुनावनों में और इस तरह दीरे दीरे पूरा जिवन इसी में खर्च करवा देगा अब्यास में इस तरह कुछ भी हासिल नहीं होगा तो मन फिर अब्यास पर अभाव भी ला देगा परमार्थी भोगों की इच्छा वगुनावन से पूरा पूरा बच्चे छटी बात जिसकी समाल करना जरूरी है वै है सच्ची दीन्ता जो अपनी गल्तियां खुद डूंडेगा उसे अपनी कमिया नजर आएगी तब दीन्ता भी आएगी मालिक को दीन्ता प्यारी है दीन्ता सब को प्यारी है दीन्ता के बगएर सच्चे तोर से प्रार्थना भी मन नहीं आएगी एहंकार का मसाला तो मन में पहले से ही दरा है उसको निकालना जरूरी है एहंकार भारी गंदगी है बगेर दीनता के एंकार नहीं गड़ेगा एंकार सहित कियावा कोई काम चाए कितना ही अच्छा हो उसकी गिंती नहीं है परमार्त में विग्न भी बहुत है उन सब से बचने का उपाय केवल दीनता ही है जो दीन है अपने को कसूर वार और छोटा मान कर दया की मदद मांगता है और गल्तियों की शमा मांगता है उसी पर दया की जाती है और उसी की भूल चुक माफ फरमाई जाएगी जो अपने को ठीक और पूरा समझता है कभी अपनी गल्ती नहीं मानता उसकी आगे तरक्की भी नहीं होगी आगे सुदार का रास्ता बंद हो जाएगा जब तक अपना काम पूरा नहीं बन जाता तब तक परमार्थी का कर्तव्य है कि जतन करना चालू रखे और दीनता और प्रार्थना करता रहे जो सच्चा दीन होकर मांगता है मालिक उसे भक्ती का दान देते हैं मालिक के घर कोई कमी नहीं है सात्वी बात जिसकी समाल करना जरूरी है वे है मोज के साथ मुआफकत मोज के अनकूल रहना मालिक और गुर्देव की रजा और प्रसन्नता में अपना जीवन जीना भक्ती का खासम खास अंग है मोज के साथ रहने का मतलब है मन की इच्चा को त्यागना मोज के साथ मुआफकत तो पूरी गुर्मुकता का नाम है फिर भी सत्संगी को दिन दिन मोज के अनकूल रहने की कोशिस बढ़ाते रहना चाहिए मालिक या गुर्देव की इच्चा के खिलाब काम करके उनको प्रसन्न नहीं कर सकते जो मन के कहे में चलते हैं वे ही काफिर हैं मन के कहे को छोड़ कर गुरु के कहे में चलना ही बक्ती मार्ग का सार है बगेर मोज का आदार लिए बगेर उनकी आग्या पालन और उनकी प्रसन्न ताके परमार्थ की सुरुवात ही नहीं होगी यदि कोई अपने गुर्देव के वचनों पर इतना अडिग हो कि उस पर मर मिटे तो इतने में उसका पूरा परमार्थ सरवांग तोर पर बन गया सचे गुर्देव की मोज कभी मसलहत से खाली नहीं होती हालांकि जीव अपने बुद्धी से उस मोज की मसलहत को जान भी नहीं सकता जीव का फर्ज है बगेर जादा सोचे समझे बगेर जादा सोचे विचारे हर मोज को दुख में भी सुख में भी अपना हितकारी जान कर मोज में प्रसन रहना सीखे मन मुरीद संसार है गुरु मुरीद को इसाद जो माने गुरु बचन को ताका मता अगाद मन मुरीद संसार है गुरु मुरीद को इसाद जो माने गुरु बचन को ताका मतागाद याद रखने की तीन बाते हैं और भूलने की तीन बाते हैं याद रखने की तीन बाते हैं पहली बात जो याद रखनी है वह मालिक का नाम और गुरुदेव इस बात को समझ कर कि इस जगत में केवल सच्चे गुरू और उनका दिया हुआ नाम ही केवल सच्च है रात दिन इन दो को ही याद रखे नाम और गुर्देव का रूप यानि नाम के सुमरण में और गुर्देव की याद के बगेर एक स्वास भी फालतू ने जाने देवे नाम को ऐसा हर्दे में बसावे कि सोते वे भी उसी में बहलता रहे इन दो परमतत्व या परमसत्य के अलावा यहां दुनिया में सब माया है सब जूट है काल का जाल है हरगिज हरगिज उनको याद न करे दूसरी बात जो याद रखने की है वो है अंतर में चरण धार निजगर से जो मालिक के चरणों की धार आ रही है जिसे संतों ने सब्द कहा है वही हमारे गुरुदेव का निज रूप है अब्यासी हर समय अपने चित्व मन को उसी चरण धार में जोड़े रखे उस चरण धार या सब्द की धार के अलावा तमाम जगे काल की चक्की चल रही है यह चरण धार मा की गोद या गुरुदेव की गोद है काल से बचना है तो हरदम सुरत को वही टिकाए रहे याने मा की गोद में रहे सिवाए इस अंतर सब्द के काल और माया से किसी भी सुरत में कोई नहीं बचा सकता वह चरण की धार सब्द की धार और गुरुदेव एक ही है तीसरी जो बात याद रखनी है वहे दुनिया की नास्वानता परमारती हर समय दुनिया की नास्वानता और दोखे को भी याद रखे माया के तमाम सुख जूटे हैं, म्रग तरश्ना है, काल का फंदा है ऐसा सदेव याद रखे और इन से बचे बूलने की तीन बाते हैं पहली बात जिसको बूलना है वह है मन का मान मान का अउगुण सब अउगुणों में भारी है और मुश्किल से दूर होने वाला है जीना मान मन में धराई रहता है मान बडाई यस ये परमार्त में भारी रुकावट है इस जहर को इस विश को जल्दी दूर करे अपने बडपन की बात भूल जावे अपने को नाचीज ऐ समर्थ नकारा समझे दूसरी बात जिसे बूलना है वो हैं भोग और माया के सुख प्रेमी और सत्संगी को माया के मन के इंद्रियों के भोगों को चित से बिसार ना चाहिए भोगों की ख्वाइस सुरत चेतन्य की धार को नीचे और बार की तरब भाते हैं भोग और सुख माया का चारा है इनको भूलना ही बहतर है इन में खेंच सकती बहुत है भोगों और उनकी गुनावन से बचे बगेर परमार्त नहीं कमा सकते बूलने की तीसरी बात भोगों की गुनावन मनसा त्रसना संसार का बरोसा भोगों की गुनावन भोगों से कम खतरनाक नहीं हैं रात दिन भोगों के विसे में चिंतन से विसे विकारों के संसकार सुक्षम रूप से अवचेतन में बस जाते हैं ऐसे ही दुनिया की आसा, माया की मनसा, दुनिया का बरोसा ही अपने दिल से दूर कर देना चाहिए ये अपने प्रीतम गुर्देव को अपने मन मंदिर में बिठाने के लिए गटकी सफाई करना है